Hello student, Chawda sir lecture के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कक्षा बारहवीं विषय अर्थशास्त्र प्रश्न बैंक 2021-22 के तीन अध्याय तक हम लोगों ने आप लोगों को वीडियो अवेलेबल करवा दिए थे। यह अध्याय चार के प्रश्नों के उत्तर तथा ऑब्जेक्टिव का हल है। तो आइए शुरुआत करते हैं अध्याय चार बारहवीं अर्थशास्त्र। तो आइए शुरुआत करते हैं अध्याय चार पूर्ण प्रतिस्पर्धा की स्थिति में फर्म का सिद्धांत, और इसमें दो ऑब्जेक्टिव, एक दो अंक का और एक तीन अंक का प्रश्न पूछे जाएंगे। कुल सात अंक का ये पाठ है। तो इसके ऑब्जेक्टिव से शुरुआत करते हैं हम। कुल सात अंक के पाठ है इसमें। तो अध्याय चार का पहला ऑब्जेक्टिव, बाजार में एक व्यक्तित्व फर्म की पूर्ति अनुसूची कहलाती है। तो कहलाती है व्यक्तिगत अनुसूची। क्या कहलाती है? व्यक्तिगत पूर्ति अनुसूची कहलाती है। पूर्ति के नियम के अनुसार किसी वस्तु की पूर्ति की मात्रा और उसकी कीमत के बीच क्या संबंध होता है? तो पूर्ति के नियम के अनुसार किसी वस्तु की पूर्ति की मात्रा और उसकी कीमत के बीच जो संबंध होता है वो होता है धनात्मक। पूर्ति में विस्तार की दिशा में चलन होता है। पूर्ति में विस्तार की दिशा में चलन होता है दूसरे पूर्ति वक्र पर दाईं ओर। पूर्ति में संकुचन की दिशा दशा है। पूर्ति में संकुचन की दशा में पूर्ति वक्र में बाईं ओर खिंचाव होता है। पूर्ति वक्र में परिवर्तन होता है। पूर्ति वक्र में परिवर्तन होता है स्वयं की कीमतों में वृद्धि होने पर और कमी होने पर, मतलब दोनों में किसी वस्तु की कीमत में वृद्धि और कमी दोनों होने पर किसी वस्तु की पूर्ति में पूर्ति वक्र में परिवर्तन होता है। आगे देखते हैं, अगला दे रखा है सरकारी सहायता एक उत्पादन के लिए, सरकारी सहायता एक उत्पादन के लिए वस्तु के उत्पादन में वृद्धि करती है। जब एक पूर्ति वक्र प्रारंभिक बिंदु से शुरू होकर झुकती हुई धनात्मक सरल रेखा बनाता है तो ई एस छोटा होता है वन से। जब पूर्ति वक्र एक्स अक्ष के समांतर होता है तो पूर्ति की लोच, तो पूर्ति की लोच होती है अनंत। जब वस्तु की कीमत चार रुपए प्रति इकाई से बढ़ के पांच रुपए हो जाती है तो पूर्ति की मात्रा सौ इकाई से एक सौ बीस इकाई हो जाती है। तो इसकी पूर्ति की कीमत लोच क्या होगी? तो पूर्ति की कीमत लोच होगी जीरो पॉइंट एट।
आगे देखते हैं, अगला दे रखा है, निम्नांकित में पूर्ति का आवश्यक तत्व नहीं है। पूर्ति का आवश्यक तत्व कौन सा नहीं है? तो पूर्ति का आवश्यक तत्व क्रय की इच्छा नहीं है। पूर्ति में उसी कीमत पर गिरावट आ जाती है जब पूर्ति में उसी कीमत पर गिरावट आ जाती है जब पूर्ति में कमी हो जाए। निम्नांकित में उत्पादन के साधनों की कीमत बढ़ने का परिणाम, निम्नांकित में उत्पादन के साधनों की कीमत बढ़ने का परिणाम है, तो कीमत बढ़ने का परिणाम होता है पूर्ति वक्र का दाईं ओर शिफ्ट होना। बाजार अवधि वह समयावधि है जिसमें, बाजार अवधि वह समयावधि है जिसमें मांग में परिवर्तन की दशाओं के अनुसार पूर्ति समायोजित नहीं की जा सकती। आधुनिक टेक्नोलॉजी से एक मशीन की स्थापना से उत्पादन लागत में कमी आ जाती है, इसे हम क्या कहेंगे? आधुनिक टेक्नोलॉजी से किसी एक मशीन की स्थापना से उत्पादन लागत में कमी आ जाएगी, इसको हम क्या कहेंगे? इसको कहेंगे पूर्ति में वृद्धि। क्या कहेंगे? पूर्ति में वृद्धि। अगला देखते हैं हम, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थान दिए हुए हैं आपकी स्क्रीन के सामने। पूर्ति एक अवधारणा है, पूर्ति एक अवधारणा है, गुणात्मक, गुणात्मक अवधारणा है। कर की मात्रा में वृद्धि होने पर पूर्ति है, क्या होती है पूर्ति? घटती है। फर्मों की संख्या बढ़ने में पूर्ति है, फर्मों की संख्या में बढ़ने में पूर्ति बढ़ने लगती है। वस्तु की पूर्ति का एक भाग है, वस्तु की पूर्ति का एक भाग है स्टॉक। पूर्ति वक्र का आशय पूर्ति अनुसूची की प्रस्तुति है, ग्राफिकल। किसी वस्तु की पूर्ति को निर्धारित करने वाला एक प्रमुख घटक वस्तु की कीमत है। पूर्ति वक्र का ढाल एक्स अक्ष के चरों का भाग लगने पर, भाग लगाने पर आने वाला है तो वो होता है भागफल। तो ये हमारे खाली स्थान हो गए। इसके बाद देखते हैं एक वाक्य में उत्तर। उसके पहले अगर आपने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करें जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। आप Chawda sir lecture, M oral coaching classes, Mahidpur city के माध्यम से इस यूट्यूब चैनल के वीडियो को देख पा रहे हैं लगातार 12 वर्षों से, क्योंकि ये 2019-18 का पैम्पलेट से इसमें 9 वर्ष लिखे हैं, 2022 हो चुका है। लगातार 12 वर्षों से हम हमारी सेवाएं कोचिंग क्लास के माध्यम से महिदपुर सिटी में देते आ रहे हैं और अभी हमने यूट्यूब चैनल पे भी चालू किया है, तो आप लोगों का सहयोग बना रहे। आप लोग सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को और आने वाले वीडियो का भी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए, इसलिए बेल आइकॉन को भी क्लिक कर लें। आगे बढ़ते हैं, एक वाक्य और एक शब्दों में उत्तर लिखिए। और अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे तो इस वीडियो की एंड में डिस्क्रिप्शन में या डिस्क्रिप्शन में नहीं, वीडियो की एंड में आपको एंड पेज पे जरूर वीडियो की लिंक मिल जाएगी, वहां आप लोग देख लेना। डिस्क्रिप्शन में हम प्रश्नों की प्रश्न देते हैं, कौन कौन से प्रश्न इसके अंदर है वो डिस्क्रिप्शन में लिखे हुए होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर लिखिए। अल्पकाल में फर्म का पूर्ति वक्र किस प्रकार का होता है? तो अल्पकाल में फर्म का पूर्ति वक्र कम लोचदार होता है, कम लोचदार, कम लोचदार। फर्म के पूर्ति वक्र को तकनीकी उन्नति किस प्रकार प्रभावित की जा सकती है? तो फर्म के वक्र को तकनीकी उन्नति किस प्रकार प्रभावित करती है? क्योंकि तकनीकी उन्नति से पूर्ति में वृद्धि होती है, जिससे पूर्ति वक्र दाईं ओर बदल दिया जाता है। बात पे ध्यान देना, इसका उत्तर मौखिक बोल रहा हूं, क्योंकि क्योंकि तकनीकी उन्नति से पूर्ति में वृद्धि हो जाती है, जिससे पूर्ति की वक्र रेखा दाईं ओर बदल जाती है। अगला तीसरा प्रश्न, तीसरा इसका, सरकार द्वारा मुख्य रूप से किस उत्पादन के, किस प्रकार के उत्पादन के लिए कीमत का आधार निर्धारित करती है? तो सरकार किसके लिए करती है? आवश्यक वस्तु के उत्पादन के लिए। किसके लिए? आवश्यक वस्तु के उत्पादन के लिए। एक फर्म द्वारा की जाने वाली पूर्ति को क्या कहते हैं? एक फर्म द्वारा की जाने वाली पूर्ति को क्या कहते हैं? व्यक्तिगत पूर्ति। जिन घटकों के कारण किसी वस्तु की पूर्ति में परिवर्तन हो जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? जिन घटकों के कारण किसी वस्तु की पूर्ति में परिवर्तन हो जाता है उन्हें क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है निर्देशक तत्व, निर्धारक तत्व, निर्धारक तत्व। वस्तु की मात्रा जो सभी फर्म बाजार में बेचने के लिए निश्चित समयावधि में निश्चित कीमत पर वस्तु प्रस्तुत करती है उसे कहते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं बाजार पूर्ति।
किसी वस्तु की पूर्ति को निर्धारित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण घटक कौन सा है? तो वो है वस्तु की कीमत। उत्पत्ति के साधनों की कीमत में वृद्धि उत्पादन की लागत में वृद्धि कर देती है, जिससे कमी हो जाती है। तो वो आता है पूर्ति में। काय में कमी हो जाती है? पूर्ति में कमी हो जाती है। तो ये आपके एक वाक्य के उत्तर हो गए। अब हम शुरुआत करते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्नों की। प्रश्न मैं आपको बता देता हूं पहले इस पार्ट में कौन कौन से प्रश्न दिए हैं। अति लघुत्तरी, अति लघुत्तरी के साथ साथ इसमें तीन नंबर का भी प्रश्न आएगा, इसलिए उन्होंने लघुत्तरी प्रश्नों भी दे रखे हैं, उनको भी हम देख लेते हैं। इन सभी प्रश्नों के उत्तर हम इस वीडियो में आपको दे रहे हैं, थोड़ा सा धैर्यता बनाए रखें। आइए शुरुआत करते हैं प्रश्न उत्तर की। पहला प्रश्न है, पूर्ति का नियम समझाइए। बाजार में यदि किसी वस्तु की कीमत बढ़ जाती है तो उसकी पूर्ति भी क्या हो जाती है? बढ़ जाती है। इसके विपरीत यदि किसी वस्तु की कीमत में गिरावट आ जाती है तो उसकी पूर्ति में भी गिरावट आ जाती है। ये क्या कहलाता है? पूर्ति का नियम कहलाता है। क्योंकि देखो सीधी सी बात है, भाव बढ़ेगा तो माल कम बिकेगा और माल कम बिकेगा तो बाजार में माल ज्यादा दिखेगा। दूसरा, पूर्ति में वृद्धि से क्या अभिप्राय है? जब किसी वस्तु की पूर्ति में अपनी स्वयं की कीमत में परिवर्तन के अलावा किसी भी कारण से वृद्धि हो जाती है तो वो कहलाती है पूर्ति में वृद्धि। अगर कीमत में परिवर्तन न हो और वृद्धि हो जाए तो वो कहलाती है पूर्ति में वृद्धि। किसी वस्तु की पूर्ति अन्य वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन हो जाने पर किस प्रकार प्रभावित होती है? तो किसी वस्तु की पूर्ति अन्य वस्तुओं की कीमत में परिवर्तन हो जाने पर पूर्ति में वृद्धि या कमी, मतलब परिवर्ती हो जाती है, परिवर्ती हो जाती है या पूर्ति में वृद्धि या कमी हो जाती है, इतना लिखना है। पूर्ति में परिवर्तन से आप क्या समझते हैं या आशय क्या है? तो जब किसी वस्तु की कीमत में परिवर्तन को छोड़कर अन्य घटक में परिवर्तन होता है तो उस वस्तु की पूर्ति में कमी या वृद्धि होती है, तो उसे वस्तु की पूर्ति में परिवर्तन कहते हैं। देखिए चारों क्वेश्चन लगभग सेम सेम ही लग रहे हैं, कोई ज्यादा नहीं है। आपको एक ही बात ध्यान रखना है कि अगर उसकी कीमत में परिवर्तन नहीं होता है और फिर भी उसके वृद्धि या कमी हो जाती है तो वो क्या कहलाती है? पूर्ति परिवर्तन, पूर्ति में वृद्धि, ये सब चीजें कहलाती है। इसके बाद है बाजार तालिका से आप क्या समझते हैं? बाजार तालिका से हम क्या समझते हैं? बाजार में पूर्ति की तालिका में किसी वस्तु को के सभी विक्रेताओं की भिन्न भिन्न कीमतों पर कुल पूर्ति की मात्रा दिखाई जाती है। माना बाजार में रुई केवल तीन विक्रेता ए बी सी है, और उनकी अलग अलग पूर्ति तालिकाएं हैं, यदि उन तीनों की पूर्ति तालिकाओं का योग कर दिया जाए तो बाजार की कुल पूर्ति प्राप्त हो जाएगी। मतलब दुकानदारों के पास कितना माल है उन सबका अगर टोटल कर दिया जाए तो क्या कहलाती है, पूर्ति तालिका या पूर्ति, कुल पूर्ति पता चल जाती है। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, वस्तु की पूर्ति को प्रभावित करने वाले तत्व। वस्तु की पूर्ति को प्रभावित करने वाले तीन तत्व है, वस्तु की कीमत, समय तत्व, उत्पादन साधनों की परिवर्तनशीलता और वस्तु की प्रकृति। ये चार तत्व है जो वस्तु की कीमत पूर्ति को प्रभावित करते हैं। पूर्ति की लोच को प्रभावित करने वाले तत्व, पूर्ति की लोच को प्रभावित करने वाले तत्व भी यही चार है। पूर्ति की लोच को प्रभावित करने वाले तत्व भी वही चार दे रखे हैं, वस्तु की कीमत, समय तत्व और उत्पादन साधनों की परिवर्तनशीलता और वस्तु की प्रकृति। आ, थोड़ा सा माफी चाहूंगा, ऊपर वाले क्वेश्चन में गलती हुई है, ऊपर वाला क्वेश्चन की आंसर ये नहीं आएगा, मैं बता देता हूं आप लोगों को। आ, वस्तु की पूर्ति को प्रभावित जो करती है वो है, पहला पॉइंट तो ठीक है, वस्तु की कीमत आ, सही रहेगा, वस्तु की कीमत कीमत और दूसरा पॉइंट आएगा अन्य वस्तुओं की कीमत, अन्य वस्तुओं की कीमत कीमत। इसके अलावा तकनीकी विकास, तकनीकी विकास और एक और आता है प्राकृतिक तत्व, प्राकृतिक तत्व। उसके अलावा कीमतें तो हमारी दो दो बार आ गई है, इसलिए हम कीमत नहीं लिखना चाहें। वस्तु की कीमत, अन्य वस्तुओं की कीमत, तकनीकी विकास और प्राकृतिक तत्व, ये चार कारण होंगे वस्तु की पूर्ति के। और पूर्ति की लोच के मैंने बताई दी है, वस्तु की कीमत, समय तत्व, उत्पादन साधनों में परिवर्तनशीलता और वस्तु की प्रकृति। अब देखते हैं पूर्ति वक्र पर चलन और पूर्ति वक्र में परिवर्तन में अंतर बताइए। तो पूर्ति वक्र पर चलन वस्तु की कीमत में परिवर्तन के प्रत्युत्तर में वस्तु की पूर्ति की मात्रा में परिवर्तन होने एवं अन्य घटक अपरिवर्तित करने पर होता है। क्या कह रहा है वो, अगर बाकी घटक अपरिवर्तित रहे, बाकी घटक अपरिवर्तित रहे तो जो परिवर्तन होता है वो क्या कहलाता है, पूर्ति वक्र चलन कहलाता है। जबकि वस्तु की पूर्ति में परिवर्तन वस्तु की अन्य कीमत में परिवर्तन को छोड़कर अन्य घटकों में भी परिवर्तन के कारण होता है तो वो क्या कहलाता है, वस्तु की पूर्ति वक्र में परिवर्तन कहलाता है। एक चलन और एक परिवर्तन। ठीक है, बेलोचदार पूर्ति से आप क्या समझते हैं? जब किसी वस्तु की कीमत में अत्यधिक परिवर्तन होने पर भी उसकी पूर्ति में बिल्कुल भी परिवर्तन ना हो तो ऐसी दशा में पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति की दशा होती है। और ऐसा किस चीज के साथ होगा? मान लो पंद्रह लाख की कार है, बारह लाख में भी कर दी तो भी ज्यादा नहीं बिक रही है, तो उसकी क्या हो जाती है पूर्ति? पूर्णतः बेलोचदार पूर्ति हो जाती है। ठीक है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है। उत्पादन के साधनों की कीमत में आने, कमी आने पर वस्तु की पूर्ति पर पड़ने वाले प्रभावों को स्पष्ट कीजिए। तो उत्पादन के साधनों की कीमत में कमी आने पर वस्तु की पूर्ति में वृद्धि हो जाती है, क्योंकि उत्पादन लागत क्या हो जाती है, घट जाती है और लाभ क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। तो ये भी एक कारण होगा। तो ये हमारे अति लघुत्तरीय प्रश्न हुए। देखिए, अगर मैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी दूंगा तो वीडियो एक घंटे का हो जाएगा, क्योंकि दीर्घवृत्ति प्रश्नों में समय ज्यादा लगता है, इसलिए उसका वीडियो हम आपको अलग से बना के दे देंगे। अभी इस पार्ट के इसमें अति लघुत्तरीय प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्नों के लिए हम अलग वीडियो बनाएंगे। तो अध्याय चार को यहीं समाप्त करते हैं। अगले वीडियो का इंतजार कीजिए, तब तक के लिए धन्यवाद।